नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए कच्चे आलू से बना बहुत ही मज़ेदार खमंग और टेस्टी नाश्ता लेके आई हूँ। तो आपको ये नाश्ता बनाने के लिए ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं लगती, आप इसे बहुत ही कम तेल में बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन आलू लिए हैं। तो सबसे पहले अभी हमें इन्हें कद्दूकस से कीस लेना है। तो मैं इन आलूओं को पानी में किस रही हूँ क्योंकि ये काले पड़ जाते हैं। तो यहाँ मैंने सारे आलूओं को किस लिया है। तो अभी हमें इन्हें अच्छी तरह से धो लेना है और इसमें से सारा पानी निकाल देना है। फिर से इन आलूओं में हमें एक गिलास पानी डाल के इन्हें रख देना है। फिर आगे की प्रोसेस के लिए मैंने गैस पे बर्तन रख दिया है। फिर सबसे पहले हमें इसमें दो चम्मच तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और इसे हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें दो चम्मच बारीक चॉप किया हुआ कड़ी पत्ता डालना है। तो मैंने यहाँ कड़ी पत्ता को एकदम बारीक चॉप किया है। फिर इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर हमें इसमें एक कप पानी डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच धनिया बीज पाउडर डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें चॉप किए हुए आलू डालने हैं। तो मैंने आलू में से सारा पानी निकाल दिया है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है और इस पानी को हमें अच्छी तरह से उबाल लेना है। तो अभी पानी भी अच्छी तरह से उबलना शुरू हो गया है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक कप बारीक सूजी डालनी है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे हमें दो मिनट तक अच्छी तरह से पका लेना है।
तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं और ये सूजी और आलू अच्छी तरह से पक चुका है। फिर उसके बाद अभी हमें इसे ठंडा कर लेना है। तो अभी ये अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। फिर उसके बाद अभी हमें इसे एक प्लेट में निकालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इस मिश्रण को चौकोनी आकार देना है। तो ये देखिए इस तरह से। फिर उसके बाद अभी हमें इसके पीसेस कट करने हैं। तो आप चाहो तो इसे त्रिकोणीय आकार में भी कट कर सकते हो। तो अभी मैंने इन्हें इन पीसेस के आकार में कट कर लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तवा रख दिया है। फिर हमें इसमें तेल डालना है और ये पीसेस डालने हैं और इन्हें हमें दोनों तरफ से अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो आप इन पीसेस को बहुत ही कम तेल में फ्राई कर सकते हो। तो आप चाहो तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हो। तो ये देखिए अभी ये अच्छी तरह से ब्राउन हो चुके हैं और ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो आप इन्हें गर्मा-गर्म ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में कच्चे आलू से बना एक मज़ेदार टेस्टी नाश्ता बना सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.